Donné l'argent, il m'a dit viens mon ta situation pro. Un, deux, tres, c'est qui disent qui arrive. Il n'est pas sous, il n'est
कुछ भी नहीं दरमियाँ।
ओके, तो गाइज अभी आप लोगों ने जिस वीडियो को प्रीव्यू पे देखा, गाइज आप लोगों ने कुछ इस टाइप की जो वीडियो है अपने इंस्टाग्राम के अंदर तो देखा होगा, और देखा होगा तो यार आपको पता होगा कि इस टाइम पर ये वाली जो वीडियो है काफी ज्यादा वायरल हो रही है इंस्टाग्राम के अंदर। तो गाइज अगर आप लोग भी कुछ इस टाइप की वीडियो को बनाना चाहते हो, वो भी काफी कम टाइम में, तो इस वाली वीडियो को आप लोग शुरू से लेके पूरा एंड तक देखना, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप बताऊंगा कि, कि कैसे आप लोग कुछ इस टाइप की सेम वीडियो को एडिट कर सकते हो, वो भी काफी कम वक्त में। तो वीडियो में एंड तक जरूर से बने रहना है, बट उससे पहले गाइज वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए गाइज हम चलते हैं अपने फोन की स्क्रीन पे और अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस टाइप की वीडियो को एडिट करने के लिए सबसे पहले आ जाना है आपको अपने फोन की स्क्रीन पे। उसके बाद गाइज यहाँ पे आपको अपना स्पॉटिफाई वाला, जहाँ से आप लोग म्यूजिक सुनते हो, वो एप्लीकेशन को यहाँ पर आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो मैंने जो है स्पॉटिफाई को ओपन कर लिया है। अभी सिंपल से गाइज आपको हिट इज हिंदी पर जाना है, ठीक है, हिट इज हिंदी पे, और यहाँ पर आपको जितने भी बॉलीवुड के सॉन्ग्स होते हैं ना, वो सारे सॉन्ग्स तो यहाँ पर आपको मौजूद मिल जाएंगे। जिस भी गाने पर आप लोग बनाना चाहते हो उस गाने को सबसे पहले सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो जैसे कि गाइज ये गाना पर मैं बनाना चाहता हूँ, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, ये, ये बवाल मूवी का जो गाना है, इस गाने पर मैं बनाना चाहता हूँ। तो अभी मैं क्या करूँगा कि उस गाने को यहाँ पर मैं ढूंढूंगा। तो यहाँ पर देख सकते हो उस गाने को मैंने ढूंढ लिया, ठीक है। तो यहाँ से जो सा आपको चाहिए उसको आप लोग उस गाने पर क्लिक कर लेना, और करने के बाद गाइज आपको क्या करना है कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग अपना ऑन रखना है। तो मेरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन है। तो सबसे पहले ना स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन करने से पहले इसको क्या करना है, यहाँ पर जो सॉन्ग आप सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पर ग्रीन कलर का यहाँ पर आपको हाईलाइट दिखेगा, ठीक है। तो इसको आप लोग बीच सेंटर में ले आना। उसके बाद गाइज आपको अपना स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करना है, मतलब चालू करना है। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पकड़ के इस तरीके से आपको ऐसे ऐसे थोड़ा सा ऊपर नीचे करना है दो तीन बार, और कुछ इस तरीके से बीच में फिर से ले आना है बीच उसी सेंटर में, और छोड़ के आपको क्या करना है, अपना स्क्रीन रिकॉर्डिंग बंद कर देना है। बंद करने के बाद जो भी गाना है उस गाने का नाम डाल के आप लोग गूगल में आगे थंबनेल डाउनलोड लिख दोगे तो इसका जो पोस्टर है ना इस गाने का, वो वहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, जो भी गाना है आपका, ठीक है ना। तो जैसे कि मैं यहाँ पर तुम्हें कितना प्यार करते, अगर मैं ये चीज गूगल पर डाल के आगे मैं थंबनेल डाउनलोड लिख दूं तो वहां पर मेरे को थंबनेल दे देगा, और वहां से मैं क्या करूंगा उस पर लॉन्ग प्रेस करके उसको डाउनलोड कर लूंगा। तो जैसे ही हमारा स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी हमने कर लिया है और थंबनेल भी हमने डाउनलोड कर लिया है, ये दोनों चीज आप लोग जान गए कैसे करना है। अब गाइज हमें क्या करना है कि अपना अलाइट मोशन ओपन करना है। तो यहाँ से मैं अपना अलाइट मोशन ओपन कर लेता हूँ। तो जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो गाइज हमारा जो अलाइट मोशन है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है। अभी सबसे पहले यहाँ पर क्या करना है आपको कि सिंपल से यहाँ पे प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है, और यहाँ पर गाइज आपको मीडिया पर चले जाना है, और आपका जहां कहीं भी सॉन्ग हो, जिस भी म्यूजिक में आप लोग बनाना चाहते हो उस म्यूजिक को आप लोग यूट्यूब से डाउनलोड कर लेना, या फिर आप लॉन्ग वीडियो भी डाउनलोड करके यहाँ पे कट कॉपी कर सकते हो, ठीक है, कट पेस्ट कर सकते हो।
तो मैं यहाँ पर क्या किया हूँ कि एक उसी गाना के स्टेटस वीडियो मैंने डाउनलोड किया था यूट्यूब से, तो ये रहा स्टेटस वीडियो, ठीक है। तो इस पर मैं क्या करूँगा, इस पर क्लिक करूँगा इसके लेयर पे और ऊपर जो थ्री डॉट का ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे क्लिक करेंगे, एक्सट्रैक्ट ऑडियो कर देंगे और नीचे जो वीडियो वाले लेयर है इस पर क्लिक करके ऊपर से हम इसको डिलीट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो गाइस उस वीडियो का जो सॉन्ग है यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि सिंपल से आपको यहाँ पर जो प्लस का आइकन है यहाँ पे क्लिक करना है, मीडिया पर चले जाना है और अभी आप लोगों ने जिस स्क्रीन रिकॉर्ड को किया था आप लोगों ने, ठीक है, उस स्क्रीन रिकॉर्ड को यहाँ पर ऐड करना है। तो यहाँ पर देख सकते हो गाइज हमने स्क्रीन रिकॉर्ड अपना यहाँ पर ऑन कर लिया है, ऑन नहीं भाई ऐड कर लिया है, ठीक है ना। तो अभी मैं क्या करूँगा कि इस पर कुछ इस तरीके से प्ले करूँगा और देखूंगा गाइज कि हमारा ये कहाँ से यहाँ से यहाँ से चालू होता है, ठीक है, राइट तीन सेकेंड से चालू होता है। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और इसको कुछ इस तरीके से कट करके आगे आऊँगा कुछ इस तरीके से और इस पर क्लिक कर दूंगा, इसको स्टार्टिंग में ले आऊंगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से हमारा वीडियो इस, इस तरीके से स्टार्ट होता है, ठीक है। हमने थोड़ा सा यहाँ पर ही हिलाया है अपनी वीडियो को, ठीक है ना। तो यहाँ पर देख सकते हो हो चुका है इतना। अब आपको क्या करना है गाइस, वीडियो में कुछ इस तरीके से आना है, ठीक है, और इस तरीके से प्ले करना है। और प्ले जब करोगे तो यहाँ पर आप लोग देखना कि यहाँ पर हमने सेंटर में रखा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर अभी आपको क्या करना है कि सिंपल से कुछ इस तरीके से बीट मार्क देना है, कुछ इस टाइप से, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हो आपको लास्ट में भी क्या करना है, कुछ इस तरीके से बीट मार्क दे देना है, ठीक है। और जैसे यहाँ पर बीट मार्क देते हो ना गाइस, इसके बीच सेंटर में कुछ इस तरीके से एक छह सेकंड में बीट मार्क दे देना, मतलब यहाँ पर तीन बीट मार्क आपको लगाने हैं यहाँ पर, जैसा कि देख सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि फिर से वीडियो के स्टार्टिंग में आना है और यहाँ पर क्या करना है, अपनी वीडियो पे क्लिक करना है। करने के बाद मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आना है और ये इस पे क्लिक करना और आपको इधर से कुछ इस तरीके से इसको बड़ा करना है, ठीक है। इसको कुछ इस तरीके से आप लोग इधर करोगे तो ये देख सकते हो बड़ा होते जाएगा। तो इसको आप लोग अपने मुताबिक अपने स्क्रीन में परफेक्ट तरीके से सेट कर लेना। तो मैं कुछ इस तरीके से परफेक्ट तरीके से सेट कर लेता हूँ, बिल्कुल सही है। इस पर क्लिक करूंगा थोड़ा सा और इधर हल्का सा करूंगा, ठीक है, क्योंकि जो हमारा जो पोस्टर है वो परफेक्टली दिखने लग जाए। तो यहाँ पर देख सकते हो आप बिल्कुल परफेक्ट तरीके से यहाँ पर हमने सारी चीजें कर ली है, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो इतना हो चुका है। अब गाइस हमें क्या करना है कि फिर से प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर एक शेप ले लेना है हमें, ठीक है। शेप लेने के बाद गाइज अभी हम क्या करेंगे, एडिट शेप पर आएंगे और अभी हम एक्स पर क्लिक करते हैं और इसका साइज रखेंगे गाइज यहाँ से 500, वाई का साइज जो है इसको हम रखेंगे 70%, then done कर देंगे। और जो यहाँ रेडियस का ऑप्शन दिख रहा है, रेडियस पर क्लिक करना, ठीक है, कुछ इस तरीके से, और रेडियस को रख देना है आपको फोर्टी परसेंट रख देना, मतलब चालीस रख देना है, ठीक है। Then done कर देना है यहाँ से। डन करने के बाद गाइज यहाँ पर देख सकते हो हमारा ये ऐड हो चुका है। इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके से सबसे लास्ट में चले जाएंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे और कुछ इस तरीके से इसको पूरा वीडियो के ये जहाँ तक हमारा स्क्रीन रिकॉर्ड है वहाँ तक हम इसको लेकर आ जाएंगे, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है।
अब गाइज आपको क्या करना है कि सिंपल से थोड़ा सा इधर मैं आता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर मैं देख लेता हूँ। तो यहाँ से जो गाइज ये है ना, जो हमारा जो गाना है, जो हाईलाइट है, वो थोड़ा सा ऊपर हो गया है और ये नीचे हो गया। तो इस पर मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पर मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे फिर से जाऊंगा और इसको हल्का सा ना ऊपर करूंगा कुछ इस तरीके से। तो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से ऊपर कर देंगे, तो हल्का सा, और इतना सही है, ठीक है, इतना सही है, हमने ऊपर कर दिया है, ठीक है। अब डन कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो इतना हो चुका है हमारा। अब गाइज आपको क्या करना है कि आपका जो, जो आप लोगों ने शेप लिया था उस लेयर को कुछ इस तरीके से सेलेक्ट करना है और आपको अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग को कुछ इस तरीके से सेलेक्ट करना है और यहाँ पर ऐड ग्रुप कर देना है, ठीक है। तो ये देख सकते हो पीछे का जो बैकग्राउंड है वो हट जाएगा और यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब गाइज क्या करना है, ग्रुप एंड मास्क वाले लेयर पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर बॉर्डर एंड शेडो पर जाना है और यहाँ पर ऐड बॉर्डर पे क्लिक करना है और यहाँ पर इसको आप लोग इनसाइड ही रहने देना, ठीक है। और इसको रख देना, इसका साइज जो है इसको रख देना आप लोग सोलह परसेंट या पंद्रह परसेंट, पंद्रह सोलह के आसपास रख देना, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके से एक यहाँ पर देख सकते हो आपका ये बॉर्डर लग जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही अच्छा लग रहा है बॉर्डर देखने में, यहाँ पर कुछ इस तरीके से, ठीक है। इतना हो चुका है गाइज। अब हमारा इधर का पार्ट खत्म हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इस पर आएंगे, जो फर्स्ट बीट मार्क है इस पर आएंगे। अब यहाँ पर क्या करेंगे गाइस कि हम कुछ इस तरीके से प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर मीडिया पर क्लिक कर देंगे। और जैसे कि मैंने बताया था गाइस, गूगल में से आप लोग थंबनेल या पोस्टर जो है वो डाउनलोड कर लेना इस गाने का। तो यहाँ पर देख सकते हो इस गाने का कुछ इस तरीके से पोस्टर है, तो इसको मैंने डाउनलोड कर लिया था, ठीक है। और अगर आप इस गाने में बनाना चाहते हो तो मैं दे दूंगा आपको टेलीग्राम पर ये पोस्टर भी दे दूंगा, स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी दे दूंगा, आप लोग ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर इतना हो चुका है अभी। अब गाइस आपको क्या करना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आना है और यहाँ से आपको इस पर क्लिक करना है और इसको कुछ इस तरीके से ना गाइस छोटा करना है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से मैं इत, इतना छोटा कर देता हूँ, राइट, मतलब तीन सौ सोलह के आसपास कर देता हूँ थोड़ा सा इसको, हाँ इतना सही है, ठीक है। ऊपर आऊँगा और इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाऊंगा गाइस, ठीक है, बिल्कुल सेंटर में सेट करूंगा और हल्का सा क्या करेंगे इधर की तरफ ले जाएंगे कुछ इतने में, ठीक है। इधर ले जाते हैं कुछ इतने में, बीच सेंटर में कुछ इस टाइप से सेट कर देंगे, ठीक है गाइस। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से डन कर देना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है, इस पर क्लिक करना है और लास्ट में आना है, इस पर क्लिक करके इसको पूरा यहाँ स्क्रीन रिकॉर्डिंग तक रख देना, ठीक है। अब गाइज आपको क्या करना है कि यहाँ पे आना है, ठीक है, आपको सेकंड बीट पे आना है और यहाँ पर क्या करना है, आपको इस पर क्लिक करना है, इस लेयर पे मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आना है और यहाँ से आपको इस नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर प्लस में एक क्लिक करना है, यहाँ पर जो आपका है की फ्रेम, प्लस के की फ्रेम पे यहाँ पे आना है और आपको इसको पूरा छोटा कर देना है गाइस कुछ इस तरीके से, ठीक है। Then यहाँ से आपको इसको डन कर देना है, ठीक है, कुछ इस टाइप से। तो यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये आपका बनेगा, दिखेगा ये यहाँ पर। अभी अभी मैं अगर आपको प्ले करके दिखाऊं तो यहाँ पर देखना कुछ इस तरीके से आपका ये ये देख सकते हो, ठीक है। अब आपका जो सेकंड वाला जो ये है ना बीट मार्क, इस पर आना है कुछ इस तरीके से। फिर से प्लस के आइकन पर हम क्लिक करेंगे, मीडिया पर चले जाएंगे और यहाँ पर एक कैसेट की पीएनजी यहाँ पर मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको ऐड करूंगा, तो ये आप किसी भी गाने में भी, जो भी गाने में बना रहे हो वीडियो उसमें ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ मैं लाजमी से दे दूंगा, ठीक है, आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, आसानी से आप लोग वहां से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है ना। अब आपको क्या करना है गाइस कि सिंपल से ना फिर से आपको मूव एंड ट्रांसफर पे जाना है और इस पर क्लिक करना है और इसको भी गाइस कुछ इस तरीके से छोटा करना है, ठीक है। तो लाइक मैं कुछ इतना रखता हूँ और ऊपर पे क्लिक करूँगा, मतलब ठीक है ऊपर क्लिक करूँगा और इसको भी कुछ इस तरीके से ऊपर ले जाऊँगा बीच सेंटर में और कुछ इतना, ये इतना सही है, ठीक है। एंड फिर से इसमें आऊँगा और थोड़ा सा इसको और छोटा करता हूँ गाइस, जो बैनर है हमारा उससे थोड़ा सा छोटा ही रखना है, ठीक है। इतना करने के बाद इस पर क्लिक करेंगे और अभी गाइस क्या करेंगे कि इसको ना आपको अपने बैनर के बीचों बीच ले जाना है कुछ इतने इस तरीके से, ठीक है। अब डन कर देना है यहाँ से, ठीक है। अब इसकी जो लेंथ है गाइज इसको भी हम क्या करते हैं पूरा वीडियो के एंड तक ले जाते हैं, ठीक है। इतना हो चुका है, अब यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। अब गाइज आपको क्या करना है, जो कैसेट वाला पीएनजी है इस पर लॉन्ग प्रेस करके इसको क्या करना है अपने पोस्टर के नीचे ले आना है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो पोस्टर के नीचे हो गया है हमारा कैसेट। अब सिंपल से क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, ये इस पर मतलब सेकंड वाले बीट मार्क पे आएंगे कुछ इस तरीके से। आप कैसेट वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, ठीक है, और करने के बाद मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। अब आपको क्या करना है गाइस कि कुछ इस तरीके से प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे और थोड़ा सा आगे जाना, लाइक इतना सही है, नहीं थोड़ा सा और, नहीं इतना सही है, ठीक है, इतना सही है। अब आपको क्या करना है कि सिंपल से swipe here to move layer का जो ऑप्शन है ना, इस पर कुछ इस तरीके से इसको आप लोगों को हल्का सा धीरे धीरे आगे करना है, ठीक है। तो हल्का सा बाहर निकालना है कुछ इतना, ठीक है, then done कर देना। अब फिर क्या करना है गाइस कि फिर से आपको कैसेट वाले पीएनजी पे आना है एंड जहां से आप लोगों ने बीट मार्क लगाया था, ठीक है, यहाँ से, तो इस पर आना है। और अब आपको क्या करना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे फिर से जाना है और अब आपको ना गाइस नीचे जो स्वैप का जो ऑप्शन है, ठीक है, मतलब ये वाला इसका जो नीचे जस्ट देखना नीचे ऑप्शन है, इस पर आना और यहाँ पर फिर से आप लोग एक प्लस का आइकन लगाना कुछ इस तरीके से एंड कुछ इस तरीके से आगे आ जाना। आगे आने के बाद आपको इसको पूरा घुमा के ना 360 पूरा कुछ इस तरीके से रख देना है, ठीक है। थोड़ा सा इसको मैं सेट कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। तो अभी जो आपका कैसेट है ना वो घूमते हुए एंट्री होगा, ठीक है। अभी मैं आपको प्ले करके एक बार दिखाता हूँ, तब आप लोग ज़्यादा समझ पाओगे। थोड़ा सा लैग हो रहा है गाइस, ठीक है, लेयर्स ज़्यादा होने की वजह से। तो यहाँ पर ये देखना, ये देख सकते हो घूमते हुए आएगा, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर देख सकते हो, अगर मैं अभी आपको प्ले करके दिखाऊं तो यहाँ पर आप लोग देखना, जैसा आप लोगों ने प्रीव्यू पे देखा सेम उसी तरीके से यहाँ पर जो स्टार्टिंग का हमने बनाया है वो यहाँ पर बना चुका हमने, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही सही लग रहा है, यहाँ पे ये देख सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा गाइज लेयर्स ज्यादा होने की वजह से ना यहाँ पर थोड़ा सा ना लैग हो रहा है, ठीक है, तो लैग हो रहा है तो इसलिए थोड़ा सा दिक्कत है। बाकी यहाँ पर आप लोग एक बार और मैं एक बार प्ले करके आपको दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके से बन गया है हमारा शुरू का, ठीक है। काफ़ी सारे लोगों का डिमांड होता है कि यार शुरू का पार्ट आप अच्छे से बताया करो, लास्ट में हम लिरिक वगैरह तो हम खुद लिख लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इस स्टार्टिंग में शुरू का अच्छे तरीके से बता दिया है और एंड आई होप आप, आप लोग अच्छी तरीके से समझ गए होगे, ठीक है। थोड़ा सा लैग इसलिए हो रहा है क्योंकि लेयर्स हमारे ज़्यादा हो गए हैं, ठीक है, इसलिए। तो यहाँ पर देख सकते हो इतना हो चुका है। अब आगे का पार्ट एडिट करना है, यहाँ स्टार्टिंग का तो हमने कर दिया है, तो आगे का पार्ट गाइज मैं अभी इस वीडियो में नहीं बताऊंगा बिकॉज ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो गया है और मैं नहीं चाहता कि वीडियो मेरी 20 मिनट तक टच हो जाए। 20 तो नहीं लेकिन 16-17 मिनट तक की बनी जाएगी। और मुझे पता है ज़्यादा लंबी वीडियो होती है तो कुछ ही भाई लोग हैं जो देखते हैं, काफ़ी सारे लोग हैं जो वीडियो का लेंथ देख के ना भाग जाते हैं, ठीक है। तो मैं नहीं चाहता यार आप लोग भाग जाओ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, इस टाइप की वीडियो को एडिट करना है तो आप लोग मेरे को कमेंट करो, इसका पार्ट, सेकंड पार्ट मैं कल ही लेकर आऊँगा, ठीक है, कल ही लेकर आ जाऊँगा, ठीक है। कल इसके आगे का मैं बताऊंगा, ठीक है। इतना तो मैंने बता दिया, आप लोग भी इतना एडिट करके रखना, आगे का पार्ट मैं कल बताऊंगा, ठीक है। आगे का, आगे का पार्ट और भी मजेदार एडिटिंग है, अगर आप लोग उसको देखोगे तो और मजा आएगा, ठीक है। इतना तो आप लोगों ने जान ही लिया कि कैसे करना है, ठीक है, तो इतना कर सकते हो। और जिसको भी भाई Alight motion चलाना नहीं आता है तो भाई आप लोग Alight motion का pro version, new version download कर लो, ठीक है। आपको मैं दे दूंगा, इसका xml फाइल जो होता है उसको मैं दे दूंगा आपको, ठीक है, अपने टेलीग्राम चैनल पर, तो डाउनलोड करके डायरेक्ट आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो इतना ही था गाइज यहाँ पे। अब आगे का पार्ट मैं कल की वीडियो में बताऊंगा जैसे कि मैंने बोला, तो अब फटाफट से आप लोग कमेंट करो, मैं आगे का पार्ट लेकर आऊंगा। तो वीडियो कैसी लगी ये वाली इंट्रो वीडियो मेरे को जरूर से बताना, एंड वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना। तो बाकी हम मिलते हैं किसी ऐसी नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गाइस जय हिंद जय भारत।